नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ सोया और palak ka sag। ये soya palak saag खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है और आपको तो पता ही है कि जैसे palak में ढेर सारा आयरन, कैल्शियम, विटामिन्स होता है, उसी तरीके से सोए में भी बहुत सारा कैल्शियम, विटामिन्स होता है और आयरन भी होता है। और ये विंटर में ही मिलता है तो आप इसे ज़रूर खाएं, बहुत ही लाजवाब लगता है। मैं इसे बैगन और आलू के साथ बनाने वाली हूँ, तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हर रोज़ एक नई रेसिपी की अपडेट आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे देखिए जो सोया है और palak है, इसे आप जब भी मार्केट से लें तो बिल्कुल ताज़ा लें। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल ताज़ा सोया और palak मैंने लिया है। और आजकल तो सर्दियों में ये सारी चीज़ें बहुत ही मात्रा में मिलती हैं, तो हम क्यों ना इस समय ऐसे साग का प्रयोग करके अपने सेहत को अच्छा रखें। तो अब मैं इसे कट कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे कट करने के बाद। तो यहाँ पे देखिए मैंने palak को अलग कट करके रखा है, अच्छे से इसे छांट लिया, उसके बाद मैंने धो लिया और कट कर लिया। आलू और बैगन भी कट करके मैंने पानी में डाल रखे हैं ताकि इसका कलर काला ना पड़े। सोया को भी मैंने बारीक कट किया और छन्नी पे रख के धो लिया था, क्योंकि सोया बहुत बारीक होता है इसलिए मैंने छन्नी पे रख के धोया है। और यहाँ पे देखिए मैं कढ़ाई रख दी हूँ गैस पे और उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सरसों का तेल। और तेल के गर्म होते ही मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा। इसके बाद मैं डालूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और लहसुन। लहसुन की मात्रा आप ज़्यादा रखें साग में, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और लहसुन गर्म होता है तो सर्दियों में साग में लहसुन का यूज़ करने पे सेहत भी अच्छी रहती है। तो ये देखिए लहसुन और हरी मिर्च डालने के बाद थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। उसके बाद हम डाल देंगे आलू। आलू और बैगन को हम थोड़ा पहले ही पका लेंगे। तो यहाँ पे आलू को 80% में पका लूँगी। तो यहाँ पे डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। नमक डालने से आलू बहुत ही जल्दी पक जाता है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और आलू को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे ताकि ये आलू जले ना और 80% पक के तैयार हो जाए। अब हम डाल देंगे इसमें बैगन। तो ये देखिए बैगन को आप जब भी कट करें तो पानी में डाल के रखें। अगर आपको तुरंत बैगन का यूज़ नहीं करना है तो कट करके पानी में डाल दें, नहीं तो इसका कलर जो है काला हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए इन दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से चला लिया है और चलाने के बाद मैं इसे क्या करूँगी, थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी। ढकने से ये होगा कि ये ढकने की वजह से भाप से अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए ये हल्का सा पक चुका है, इसे चला लेते हैं एक बार और। मैं इस साग को बहुत ही कम मसालों में बना रही हूँ, ना के बराबर मैंने इसमें मसाले का यूज़ किया है। तो मसाला अगर कम डालेंगे साग का टेस्ट बहुत अच्छा होगा और ये सारे विटामिन्स जो साग से मिलते हैं वो हमें मिलेंगे। मैंने थोड़ा सा हल्दी डाला है। हल्दी खून को साफ़ करती है और हल्दी डालने से सब्जी का कलर या साग का कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे देखिए हल्दी डाल के मैं अच्छे से इसे मिक्स कर दे रही हूँ और इसे मिक्स करने के बाद अब हम डालेंगे साग को जो हमने कट करके रखा है। हमारा आलू और बैगन 80 परसेंट पक चुका है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले डाल देती हूँ पालक। तो ये देखिए हमने यहाँ पे पालक डाल दिया है। अभी पालक की मात्रा आपको बहुत ज़्यादा लग रही होगी, पर पकने के बाद ये बहुत थोड़ा सा हो जाने वाला है। इसके बाद मैंने डाल दिया है सोया। और इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ये देखिए ये पहले से बहुत कम हो चुका है और ढेर सारा पानी भी इसमें से रिलीज़ हो चुका है। तो ये देखिए इस तरीके से चला लेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से चला लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे बहुत सारा पानी है और इस पानी को हमें थोड़ा सा और सुखा लेना है। और जब हम साग को ढक के पकाते हैं और ओवर कुक नहीं करते तो साग का कलर एकदम ग्रीन रहता है। तो ये देखिए इस तरीके से एकदम ग्रीन कलर है, इसलिए मैंने आलू और बैंगन को पहले पका लिया था ताकि साग को ओवर कुक ना करना पड़े। फिर से ढक देंगे। और अब देखिए जो साग है वो पहले से सूख चुका है, यानी जो पानी था इसमें वो अच्छे से सूख चुका है और हमारा साग पक के तैयार है। आप देख पा रहे होंगे। और आलू भी इसमें मिक्स हो चुका है, बैगन का तो पता ही नहीं चल रहा है। और ये देखिए मैं नज़दीक से दिखा देती हूँ, जो साग का ग्रीन कलर है वो ऐसे ही ग्रीन है। और साग में मैंने सोया डाला है, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। इस साग को इस विंटर सीज़न में आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई रेसिपी में। बाय।